हेलो एवरीवन, मैं METAMORPHOSIS में आप सभी का स्वागत करता हूं। और मैंने आपसे जैसा कि वादा किया था, आपको, आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो फाइनेंशियली वीक हैं और वो कोर्स को पूरा लाइव नहीं ले सकते, जो कि महंगा कोर्स है। तो लाइव कोर्स में ज़्यादा पैसा ना देना पड़े, इसलिए मैंने लाइव का ही पूरा जो Readymade कोर्स आपके लिए बनाया है वो पूरा मेरे द्वारा पढ़ाया गया कोर्स है। और पूरा रेडीमेड में मैंने सारा स्टेप वाइज और सिलेबस वाइज फोल्डर क्रिएट करके मैं आज लॉन्च कर रहा हूँ इंग्लिश का कोर्स। और मेरे सामने आपका ये कोर्स खुला हुआ है। आप जब मेरा यूट्यूब वीडियो देखें तो उसके नीचे मोर में क्लिक कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में जाइएगा और डिस्क्रिप्शन में जाते ही आपको एक लिंक दिखेगा, उस लिंक को क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट पहुंच जाएंगे कोर्स में। कोर्स में आपको ऐसे एक, अ, जो है ये बना हुआ दिखेगा, अ, ब्लू कलर का Uttarakhand English lecturer complete course, और उसके नीचे जो आपके सिलेबस वाइज फोल्डर है, जैसे ये फोल्डर मैंने अपनी ओर से क्रिएट किया जिसमें मैंने बताया कि कैसे आपको करना है इस कोर्स को आगे, इंट्रोडक्शन एंड इंडक्शन में एक वीडियो इसमें है। फिर मैंने ये अपनी ओर से, क्योंकि जनरली क्या होता है लोग लेक्चर का कोर्स पढ़ा देते हैं, वो ये नहीं बताते कि ये बैकग्राउंड क्या था, लिटरेचर वाकई क्या था, तो मेरा मानना है इससे चीज़ें आधी हो जाती हैं। तो मैं अपनी ओर से कोर्स के अलावा आपको बहुत सारी गिफ्ट इसमें दे रहा हूँ, जो आपको न सिर्फ एलटी, नवोदय, केंद्रीय विद्यालय, डीएसएसबी सब में काम आएगा और ये आपके फंडामेंटल्स क्लियर कर देगा। कई लोग ऐसे भी होते हैं जो 18 साल बाद पढ़ाई में आ रहे हैं, 10 साल 12 साल बाद, तो वो सब लोग पहले बेसिक क्लियर कर लेंगे और फिर वो इंटीग्रेट कर पाएंगे कोर्स को अच्छी तरीके से जब कोर्स शुरू होगा। तो सबसे पहले मैंने अपनी ओर से ये देखिए history and background of ages का एक वो पूरा डाला हुआ है। तो इसमें जैसे ही ये देखेंगे वी टू है पोस्ट चौसेरियन एज, सपोज मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये एक वीडियो जो है इस पर चल पड़ेगी और ये वीडियो प्ले करते ही आपको ये पूरा जिसको आप पूरा
पहले वाले हो चुके हैं। अब जैसे ही ये लोग थी जो एंग्लो सैक्सन के जमाने में थी, देखिए चौसर से पहले इनको जब उसने बहुत इस्तेमाल किया तो इसी का नाम रॉयल जो है राइम रॉयल पड़ गया यहां से, क्योंकि वो रॉयल आदमी था, तो इस चौसेरियन स्टेंजा का ही।
इसमें लिखा हुआ आपको साफ-साफ नजर आ रहा है। तो इस तरीके से जैसे ही हम उस वीडियो पे क्लिक करते हैं वो खुल जाता है। तो मैंने कम से कम यहाँ पर पूरी एजेस को आपके सामने डिफाइन किया, ये मैंने अपनी ओर से आपको दिया history and background of ages. दूसरा फोल्डर जो मैंने आपको दिया अपनी ओर से वो है लिटरेरी क्रोनोलॉजी, जिसमें एज वाइज मैंने कौन-कौन से ऑथर किस एज से बिलोंग करते हैं इसकी पूरी लिस्टिंग की हुई है, वो वीडियो के ज़रिए मैंने सब बताई है। और उस लिस्टिंग में आपको ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि कौन से ऑथर कब हुए हैं। ऐसा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मेरा मानना है कि पढ़ाते हुए जब आप William Wordsworth, George Bernard Shaw या किसी को भी देख रहे हैं तो आपको एक क्लियर हो किस एज का था, उस एज के क्या फीचर्स थे, वो आपको ऊपर से क्लियर हो जाएगा और नीचे उस एज के ऑथर्स के बारे में आपको पूरी डिटेलिंग मिल जाएगी किस एज के थे।
यहाँ तक कि मेरे दो फ्री के फोल्डर हैं आपके लिए जो आपके बेस को मजबूत करेंगे। तब आप तीसरे नंबर पे आपका शुरू होगा कोर्स। पोएट्री में देखिए सारे फोल्डर मैंने बना रखे हैं सिलेबस के हिसाब से। विलियम वर्ड्सवर्थ है तो इनकी पांच वीडियो मैंने डाल रखी हैं पूरे नोट्स एक्सप्लेनेशन के साथ, और टेस्ट हैं लगातार दस टेस्ट। हर एक टेस्ट में आपको जो है MCQ मिलेंगे। देखिए मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ, इस तरीके से MCQ मिलेंगे। ये पहला पेज है, फिर इसमें आगे बढ़ जाएंगे तो दूसरा पेज आ जाएगा क्वेश्चन। इस तरीके से पेज वाइज आगे बढ़ते जाएंगे। और ये सारे टेस्ट के बाद मैंने कंबाइंड आंसर शीट डाल रखी है सब टेस्ट की, जिससे आप अपने आंसर मिला सकते हैं। इसके अलावा हम लाइव टेस्ट भी लेंगे जो हम संडे को लेंगे, उसमें आपका एक ग्रुप बनाएंगे और उस ग्रुप में हम संडे को एक लाइव क्लास भी लेंगे। और ये क्लास स्ट्रिक्टली शेड्यूल के हिसाब से फॉलो होगी। जैसे ही आप यहाँ आएंगे, एनरोल होंगे, आपका एक ग्रुप बना के हम विद इन वन वीक एक क्लास शेड्यूल का आपके पास पूरा मैसेज भेज देंगे। देखिए पोएट्री में John Keats, Lord Alfred Tennyson, सब में पहले वीडियो है कंसेप्ट एक्सप्लेनेशन के लिए और फिर आपके टेस्ट हैं सब में। और टी एस एलियट, ये देखिए सेवन वीडियोस और ये सब टेस्ट हैं। डब्ल्यू बी येट्स, तो ये पोएट्री का पूरा निप, निपटेगा जब तो आपको अगला फोल्डर मिलेगा unit two essays, Charles Lamb video. और इसमें वीडियो के अलावा जो MCQ आपको नहीं दिख रहे हैं वो MCQ हम लोग लगातार रोज डाल रहे हैं, क्योंकि बच्चों का फ़ोन था कि आप जल्दी से जल्दी कोर्स दीजिए। कोर्स हमने दे दिया है और MCQ इसमें यहाँ तक हमने ऐड कर दिए हैं रामानुजम तक, रामानुजन तक। एसेज में आज से ऐड होने शुरू हो जाएंगे, तो सब में ऐड होते जा रहे हैं। तो ये है आपके हेनरी फील्डिंग आ गया, ठीक है, इसमें आपकी और L M E M Forster, Mulk Raj Anand, तो सारा जो है फोल्डर में कोई भी राइटर छूटा नहीं है। और इस पूरे कोर्स में जिस भी फोल्डर को शॉर्ट स्टोरीज हैं, O Henry, Guy de Maupassant, Ernest Hemingway, इस कोर्स की सबसे खास बात है कि आपके बिल्कुल बेस क्लियर करते हुए चलता है और जितना भी उसमें आ सकता है यूट्यूब सॉरी जितना भी एग्जाम में आ सकता है वो पूरा डीपली एनालाइज करके दिया है बिल्कुल lecturer के हिसाब से। और कॉम्प्रिहेंशन में जो पैसेजेस हैं ये डाले गए हैं, कॉम्प्रिहेंशन में तो पैसेज बढ़ते रहेंगे। Literary terms and movements बहुत ही शानदार तरीके से आपको बताए गए हैं। केवल पोस्ट मॉडर्निज्म को समझाने के लिए देखिए नौ तरीके की वीडियो का यूज़ किया गया, तो आप समझ सकते हैं कि हम कितना डीपली इसे बता रहे होंगे। और सारे एग्जाम्पल इसमें दिए गए हैं, ये नहीं बिल्कुल फिगर के साथ, इनोवेटिव टेक्निक, पेडागोजीज के साथ, ठीक है।
वो मूवमेंट और इस एस तार तार हो गए। इनके बाद भैया इस कहना चाह मॉडल हमारी सारी प्रॉपर्टी और।
और सबसे बड़ा जो हमारा फीचर है कि ये सारे इसके बाद जो हमारा ग्रामर और राइटिंग का सेक्शन है उसमें आपको एक से एक टेस्ट ऑफ वोकेबलरी में एक से एक वोकेबलरी के टेक्निक्स, फ्रेजेस, ईडियम्स सब याद किए जाएंगे, spellings, tense, subject verb agreement, active passive जो ट्रांसफॉर्मेशन है, राइटिंग स्किल्स में पूरा नाउन से लेके जो पार्ट ऑफ स्पीच है उसमें सारी चीज़ें पार्ट ऑफ स्पीच में आपको दी गई हैं। फिगर ऑफ स्पीच के ज़बरदस्त वीडियो सारे।
ये सारी जब पूरा हो जाए तो हम आपको ले चलते हैं। मेरी ओर से कुछ और गिफ्ट आपके लिए हैं, जैसे doctor Nagendra's gift one, revision and MCQ live session. ये लाइव सेशन है जो मैंने लाइव क्लासेस दी हैं रिवीजन के 27 क्लास आपको फ्री में दी गई है और 28 एक MCQ डिस्कशन भी है। फिर MCQ केवल डिस्कशन का एक है, relish the taste of MCQ treasure, इसमें 16 MCQ डिस्कशन है और भी डाले जाएंगे। मेरे पास लगभग 50 MCQ डिस्कशन है। ये डालने के अलावा एक खुशखबरी है कि जो हमारा अभी का प्रेजेंट सेशन चल रहा है उसमें जो भी इंटरेस्टिंग मैं पढ़ाऊंगा वो आपको यहाँ पर अपडेट कर दिया जाएगा, नए तरीके से वीडियो बना के रख दी जाएगी। तो ये है। और एक चीज़ मैं स्पेशली यहाँ पर मेंशन करना चाहूँगा कि जब हम यहाँ पर जाते हैं राइटिंग सेक्शन में, इसमें लेटर और ख़ासकर एक लेटर राइटिंग और एक टर्म्स में एसआईडी और क्रॉनिकल प्ले, इन दो चीज़ में मैंने अब अभी जो है ब्लैंक रखा है, क्योंकि उसके लिए मैं कुछ जो पॉलिटेक्निक का बैच चल रहा है उसमें लेटर को बहुत ही डीपली एनालिसिस करके एक्सप्लेन कर रहा हूँ, वो वाला वीडियो आपके लिए डालना चाहता हूँ। तो उसमें कुछ दिन लगेंगे और बाकी ये पूरा कोर्स आपके सामने, जब तक आप ये पढ़ें नई नई चीज़ें जुड़ती जाएंगी। और इसको ख़रीदने के लिए आपने सिर्फ ये करना है कि आप जो को जो मैंने वीडियो के नीचे लिंक दिया उसमें क्लिक कीजिए, आपके पास बाई का ऑप्शन आएगा, आप बाई कीजिए। मैं कुछ लोगों ने मुझसे कहा सर कि इसको आप किश्तों में भी कर दीजिए, मैं किश्तों में भी डाल दे रहा हूँ, दो किश्तों में। और उसके अलावा इस कोर्स में सबसे बड़ी ख़ास बात यह है कि ये कोर्स आपको बहुत ही इंटीग्रेटेड तरीके से मिलता है। इसमें आपको बाद में एलटी में भी मदद मिलेगी, नेट में भी, और इसमें जो फंडामेंटल क्लैरिटी आपकी बनेगी वो आपको लिटरेचर के एटीट्यूड की ओर जो है पूरी तरह बिल्ड करेगी। और फीस भी हमने बहुत कम रखी हुई है। और ये कोर्स पूरी तरीके से जब आप करें तो ये जान के करें कि आपको एक एक चीज़ सीक्वेंस वाइज करनी है। इधर से आप एक लिटरेचर का सीक्वेंस उठा के चले गए, उधर से ग्रामर का राइटिंग सेक्शन में, तो आपका बिल्कुल बैलेंस रहेगा। और अगर आपको कुछ और भी पूछना हो तो आप मुझे कॉल करके पूछ सकते हैं। और इस कोर्स को खरीदने के बाद आप साइन इन करना ना भूलें, नहीं तो आपको वीडियो नहीं दिखेंगी। आप साइन इन कर लें और उसके बाद कोर्स में सारी वीडियो आपको खुलने लग जाएंगी। जिनको डेमो देखना हो कुछ तो आप सेक्शन में देखिएगा, अलग अलग कुछ वीडियो मैंने डेमो के लिए खुली रखी हैं, जैसे पोस्ट मॉडर्निज्म टू, ऐसे ग्रामर में कुछ वोकेबलरी में नाउन की, और इधर जो है वर्ड्सवर्थ की कुछ टेक्स्ट की, तो जगह जगह आप ढूंढ लीजिएगा, वहाँ पर वॉच करके लिखा आ रहा होगा, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों देर मत कीजिए और इसको ख़रीदिए और आपको बहुत बेनिफिट होगा। और इतने सस्ते में आपको कोई भी नहीं देगा, इतना बड़ा कोर्स में ये आपको गारंटी दे सकता हूँ। इत्मीनान से करिए और अगर टाइम लिमिट बीतने के बाद आप फिर से भराना चाहेंगे तो वो भी बहुत सस्ते में बढ़ जाता है। हज़ार पाँच सौ रुपया दे के आप फिर से जो है कई महीनों के लिए इसे करा सकते हैं।
और इसके अलावा आप इंतज़ार कीजिएगा, दो दिन में ऐसा ही एक स्क्रीनिंग का बैच भी आ रहा है पूरा रेडीमेड, जो इससे भी काफ़ी कम होगा, जो जो है पाँच हज़ार तो क्या चार हज़ार से भी कम रेंज में होगा। और एक मैं पूरा कंबाइन भी दूंगा जिसमें इंग्लिश और स्क्रीनिंग होगा, तो आप जैसा चाहे वैसा कोर्स ले सकते हैं। फिर पॉलिटेक्निक वालों के लिए ग्रामर का भी आ रहा है, क्योंकि उनके लिए ग्रामर है, एक ग्रामर और हिंदी का स्पेशली एक पैकेज आ रहा है, तो आप इंतज़ार कीजिए और इस हफ्ते कई सारी चीज़ें आने वाली हैं। और उसके बाद लास्ट में आएगा नेट का Readymade Course. तो दोस्तों विदा लेता हूं और आशा करता हूं कि आप इस कोर्स को देखेंगे और इससे लाभान्वित होंगे। और अगर कहीं कोई कमी होगी तो आप मुझसे संपर्क में रहेंगे, मैं उसे साथ-साथ आपके पूरा करते रहूँगा। धन्यवाद, आपने बहुत प्यार दिया है। कल मैंने ऐसे ही इसको लिंक शेयर किया था तो कई लोगों ने इसे खरीद लिया है, तो आज मैंने सोचा कि इसे ऑफिशियली आपके सामने लॉन्च कर दिया जाए। Thank you, have a nice day.